नमस्कार, मैं दीपक स्वागत करता हूं आपका GYAN LEARNERS पर। और आज हम देखने वाले हैं जो class 12 Physics है, physics chapter number 2 electric potential and capacitance में आज की जो हमारा टॉपिक है वो है electric field as gradient of potential. ठीक है, कि जो Electric field है उसको हम कैसे दिखा सकते हैं, Gradient of potential में कैसे दिखा सकते हैं। इसको आप ये भी कह सकते हैं कि ये भी एक रिलेशनशिप है किसके बीच, Electric field और पोटेंशियल के बीच। हालांकि इससे पहले मैं आपको एक करा चुका हूं Electric field और पोटेंशियल के बीच रिलेशन, पिछली वीडियो में आपने देखा होगा ये वाली derivation, derivation relationship between electric field and potential में हमने ये प्रूफ किया था। देखिए E equal to V upon R, ये हमने पिछली डेरिवेशन में लिया था। अब देखिए ये भी लगभग सेम है, लेकिन हम थोड़ा सा इसमें Gradient of potential में दिखाते हैं और होता क्या है इसको लास्ट में भी इसको हम जो है बताएंगे, डिस्कस करेंगे क्या होता है Gradient of potential. इसको आप ऐसे ही बोल सकते हैं, मैंने कहा कि computing electric field from electric potential, कि Electric potential से हम क्या निकाल सकते हैं, Electric field कैसे निकाल सकते हैं। ठीक है, देखिए जरा ध्यान से, consider a point charge plus Q. ठीक है, ये प्लस क्यू चार्ज है, point at place at point O, कहाँ पे रखा गया, ओ पॉइंट पे रखा गया प्लस क्यू चार्ज। ठीक है, ध्यान देते रहे, पॉजिटिव चार्ज है, इसी के कारण हमने क्या निकालना है, Electric field और पोटेंशियल में एक रिलेशन निकालना है जिसको ये कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ तक हमने पढ़ लिया। उसके बाद let A and B be two point, मान लो ए और बी दो पॉइंट है। देखिए दो पॉइंट क्यों मान रहे हैं, आपको बताया था potential difference या Electric potential की डेफिनेशन बताई थी मैंने आपको कि किसी एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जो, जो टेस्ट चार्ज होता है उसको मूव कराने के लिए जो वर्क करना पड़ता है वही क्या कहलाता है आपका, वही आपका पोटेंशियल कहलाता है। ठीक है, तो इसलिए हम दो पॉइंट मान रहे हैं ए और बी। अब देखिए ध्यान से आगे क्या कह रहा है कि A and B be two point separated by distance D R, इनके बीच की जो डिस्टेंस है वो डी आर है, मतलब बहुत छोटी डिस्टेंस है। ठीक है, बहुत ही कम है। क्लियर है। The two points are so close that, कि जो ये दो पॉइंट होते हैं वो इतने क्लोज होते हैं एक दूसरे के, वो कह रहा है कि that electric field E between them remain almost constant, कि इनके बीच का जो Electric field होता है वो कांस्टेंट रहता है, मतलब एक जैसा रहता है। अब देखिए ध्यान से, दो पॉइंट है ए और बी, क्लियर है। यहाँ पे जो ए पे जो पोटेंशियल होगा वो वी ए होगा, यानी कि उसको हमने वी मान लिया सिंपली, और जो बी पे पोटेंशियल होगा वो वी बी होगा, वो वी प्लस डी वी होगा। अब सर वी प्लस डी वी क्यों हुआ, देखिए यहाँ पे चार्ज है, आपको मैंने बताया था पिछली डेरिवेशन में, आपको बताया हुआ मैंने कि, कि जितना पास चार्ज के कोई पॉइंट रहेगा उसका पोटेंशियल वहाँ पे ज़्यादा रहेगा। जैसे जैसे हम दूर दूर जाते रहेंगे पोटेंशियल कम कम होता रहेगा और लगभग इन्फिनिटी पे कितना हो जाता है पोटेंशियल, जीरो हो जाता है। आपको ये मैंने बताया था, ठीक है, कि इन्फिनिटी मतलब एकदम इतनी डिस्टेंस की हम उसको काउंट ना कर पाए, that is infinity. ठीक है, तो लगभग उस डिस्टेंस पे जो पोटेंशियल वो जीरो हो जाता है। तो यही देखिए कि ये ये पॉइंट जो है बी वाला इससे सामने है, इसलिए भी प्लस डी हो गया। भी तो था ही, मतलब इतना तो था ही, मान लो अगर ये दो है, ये दो है तो टू प्लस समथिंग, मतलब ये डी वी है। डी वी क्यों? क्योंकि ये डिस्टेंस कितनी इनके बीच की, डी आर है, इसलिए इसको हमने क्या कर दिया, डी वी कर दिया। क्लियर है? आप इसको एक और तरीके से लिख सकते हैं भाई, कैसे? इसको v मान लो, इसको कर दो v माइनस डी वी, बात एक ही है, समझ रहे हो बात को। आप इसको v कर दो, इसको हटा दो, और जो डी वी यहाँ प्लस किया था इसको यहाँ क्या कर दो, माइनस कर दो, बात एक ही है, उससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, ठीक है। तो Electric field इस डायरेक्शन में जाएगा, ठीक है, इधर जो है Electric field की डायरेक्शन हो गई। आप ध्यान दीजिए जरा, the external force required to move the test charge Q naught. Q naught कहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा, ठीक है। उसको हमने क्या करना है, उसको हमने मूव करना है, ठीक है। External force, the external force required to move the test charge Q naught without acceleration, यानी कि एक्सेलरेशन नहीं होगा, against the electric field E. Electric field इधर लग रहा है और हम मूव इधर करा रहे हैं फोर्स के थ्रू, ठीक है, इधर हम इसको मूव करा रहे हैं, यानी कि ए से बी की तरफ इस टेस्ट चार्ज जो क्यू नॉट है इसको हम मूव करवाएंगे। क्लियर है? तो फोर्स आपको पता है, जो अगर Electric field ई है तो फोर्स कितना लगता है आपको पता है, F equal to Q naught E, Q E आपको बताया था ना पिछले उसमें भाई, ई इक्वल टू क्या होता है, ई इक्वल टू होता है एफ अपॉन क्यू नॉट, ये पिछले डेरिवेशन में बताया था हमने। तो फोर्स कितना होगा, F equal to Q naught E, minus Q आया, नेगेटिव इसलिए आया क्योंकि हम लिखा हुआ अगेंस्ट द Electric field हम काम कर रहे हैं, ठीक है। Electric field इधर लग रहा है, हम फोर्स इधर लगा रहे हैं, इसलिए नेगेटिव आ गया। क्लियर है? तो इसका ध्यान रखेंगे। तो F equal to minus Q naught E, इतना फोर्स लगेगा इसको इधर लाने के लिए। तो अब फोर्स लगाया, डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ यहाँ से यहाँ तक, दैट इज डी आर। तो जब फोर्स भी लग गया, डिस्प्लेसमेंट भी हो गया हल्का सा, D R is minor displacement between A and B, ध्यान रखिएगा। तो फोर्स और जो डिस्प्लेसमेंट भी आ गया, तो फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट क्या होता है भाई, वर्क होता है। तो काम भी तो होगा, जब हमने फोर्स लगाया कुछ डिस्प्लेसमेंट हुआ तो कुछ वर्क भी होगा। तो कितना वर्क होगा, the work done to move the test charge, कौन सा टेस्ट चार्ज, आपका जो टेस्ट चार्ज है वो क्या है, क्यू नॉट है, ध्यान रखना क्यू नॉट, ठीक है, क्यू नॉट आप लिख सकते हैं from A to B, A से बी तक कितना वर्क डन करना पड़ेगा, तो work equal to force into displacement, तो वर्क इक्वल टू फोर्स और डिस्प्लेसमेंट क्या है, डी आर है। एफ का वैल्यू ऊपर से हमने रख दिया minus Q naught E D R, equation number first मान लिया डब्ल्यू, ठीक है। अब देखिए ऑल्सो साथ ही work in moving, work done जो है कब भी होगा, moving the test charge from A to B, कि वर्क डन ए और बी के बीच हम ऐसे भी निकाल सकते हैं। देखिए ऐसे भी निकाल सकते हैं, कैसे, डब्ल्यू इक्वल टू क्या होता है, क्यू वी। आपको ये पीछे ये फॉर्मूला बता रखा जब मैं Electric potential आपको पढ़ा रहा था, डब्ल्यू इक्वल टू होता है क्यू वी, क्या होता है, क्यू वी। अब क्यू की जगह क्या है, क्यू नॉट है। देखिए क्यू की जगह क्या है, क्यू नॉट, और वी की जगह potential difference किसके बीच का, बिटवीन ए एंड बी। तो क्या हो गया, V B minus V A, V B minus V A क्यों किया, क्योंकि बी का पोटेंशियल ज्यादा होगा और ए का कम है, ठीक है। क्या लगाया, ये फॉर्मूले सारे पीछे के चल रहे हैं, अगर आपने नहीं देखे पीछे वीडियो तो आप जरूर देखें, क्योंकि ये फॉर्मूले मैं पीछे से यूज कर रहा हूँ, ठीक है। आई बात समझ में, कुछ भी नया फॉर्मूला नहीं है। वो कह रहा है कि अगर फोर्स वर्क आपने ऐसा निकाल दिया अच्छी बात है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट है, ठीक है। वो कह रहा है कि जो वर्क इन मूविंग, जो वर्क डन है test charge from A to B जो हम मूव कर रहे हैं, उसको हम ऐसे भी निकाल सकते हैं अकॉर्डिंग टू potential difference की डेफिनेशन से। तो क्यू नॉट, यहाँ से क्यू नॉट वी, वी मतलब potential difference B and A के बीच, तो वी बी कितना आपका देखिए वी प्लस डी वी है, क्लियर है, वी प्लस डी वी आपने ये रख दिया, और ए कितना आपका, ए आपका देखिए वी है, क्लियर है, समझ में आ रही बात है। यहाँ पे वी रख दिया, वी से वी क्या हो गया कैंसिल, प्लस माइनस कैंसिल, कितना बचा केवल डी वी बचा, ठीक है। इक्वेशन नंबर टू, क्यों? क्योंकि देखिए इक्वेशन फर्स्ट भी वर्क का है और इक्वेशन सेकंड भी वर्क है, तो हम इन दोनों इक्वेशन को क्या कर देंगे, कंपेयर कर देंगे, मतलब इक्वल रख देंगे एक दूसरे को। क्यों? क्योंकि ये भी डब्ल्यू और ये भी डब्ल्यू है, तो यानी कि इस डब्ल्यू का वैल्यू उठा के यहाँ पुट कर दिया, ठीक है, आप ऐसा भी समझ सकते हैं, क्लियर है। ये रख दिया, ये क्यू नॉट ई कहाँ गया अपॉन में, ये नेगेटिव इधर दे दिया, क्यू नॉट से क्यू नॉट क्या हो गया कैंसिल, तो बचा क्या D V upon D R आपके पास बचा नेगेटिव में। तो यही क्या है electric field as gradient of potential, जो ये D V upon D R इसे क्या बोलते हैं हम, Gradient of potential बोलते हैं। तो देखिए लिखा हुआ है मैंने बढ़िया करके आपके लिए, देखिए समझिए समझिए बढ़िया करके कि the quantity D V upon D R, जो ये क्वांटिटी है D V upon D R is the rate of change of potential. क्या है ये? Rate of change of potential with distance and is called potential gradient. इसी को क्या बोलते हैं हम? पोटेंशियल ग्रेडियंट कहते हैं। क्या बोलेंगे इसको? Rate of change. Rate of change तब आता है जब डी या डेल्टा लगा हुआ आगे, उसको हम रेट ऑफ चेंज यानी कि चेंजेस को दिखा रहा है, और पोटेंशियल का विथ डिस्टेंस, किसके रिस्पेक्ट में? डिस्टेंस के रिस्पेक्ट में। इसको ऐसा पढ़ते हैं, क्लियर है? इसको पोटेंशियल ग्रेडियंट बोलते हैं। तो हम ये बोल सकते हैं कि जो Electric field है यानी कि ई की बात कर रहे हैं, at any point is equal to, वो किसके इक्वल होता है? The negative of the potential gradient at that point. देखिए कि जो Electric field होता है किसी पॉइंट पर, ये वो किसके इक्वल होता है? वो होता है negative as a gradient of potential के इक्वल होता है। क्लियर है? यहाँ से हमने डेफिनेशन बना ली खुद। तो देखिए अगला हेडिंग है आपके पास, इसको और भी अगर समझना चाहें कि ये पूरा लिखा हुआ है कि जो नेगेटिव साइन है वो क्या शो कर रहा है। नेगेटिव साइन शो कर रहा है दैट कि जो डायरेक्शन है Electric field की is in the direction of decreasing potential. वो किस तरफ है? डिक्रीजिंग पोटेंशियल की तरफ है। देखिए इधर आपका पोटेंशियल बढ़ रहा है, इधर घट रहा है, तो जो घटने की तरफ है, ठीक है, Electric field की डायरेक्शन, इसलिए ये नेगेटिव का साइन आ रखा है, ठीक है, नेगेटिव का साइन आ रखा है। समझ में आ गई बातें?
चलिए अगला हेडिंग पढ़ते हैं हम लोग, Equipotential surfaces. तो Equipotential surfaces क्या होता है? देखिए नाम से लग रहा है इक्वी, इक्वी मतलब एक, इक्वल, एक जैसा पोटेंशियल होगा, ऐसी सरफेस हमारे पास होगी। तो देखिए आप नाम से, हेडिंग से ही पहचान सकते हैं कि मीनिंग क्या बोलना चाह रहा है। तो Equipotential सरफेस मतलब इक्वल पोटेंशियल वाली सरफेस, की ऐसी सरफेस जहां पे हर जगह जो पोटेंशियल होगा वो एक जैसा होगा, ठीक है। तो at any surface which has same potential, electric या Electrostatic potential, जो मैंने आपको समझा दिया वहीं से, एट एवरी पॉइंट, वही तो बोला मैंने कि हर एक पॉइंट पे जो पोटेंशियल होगा किसी सरफेस पे वो एक जैसा होगा, इक्वल होगा, is called an equipotential surface. Clear है? चलिए आगे, the equipotential surface can be drawn through any region, कि जो Equipotential सरफेस है उसको हम ड्रॉ कर सकते हैं, मतलब खींच सकते हैं थ्रू एनी रीजन, किसी भी रीजन में, मतलब कहीं पे भी हम जहाँ पे सरफेस है, in which there is electric field, जहाँ पर क्या होना चाहिए, Electric field होना चाहिए। If all the point at some potential, कि अगर सारे point, all the point at same potential, अगर सारे पॉइंट पे सेम पोटेंशियल होगा, in the electric field are join and equipotential surface is obtain, तो हमें क्या मिल जाएगी, Equipotential सरफेस मिल जाएगी। कब? अगर सारे पॉइंट पे पोटेंशियल सेम है किसी Electric field में, ठीक है। अगर हम उन पॉइंट को जोड़ेंगे कि मान लीजिए भाई आपके पास एक सरफेस है, हम एक रैंडम एक सरफेस मान लेते हैं, मान लीजिए आपके पास एक सरफेस है, ठीक है, ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट, सब जगह क्या है, पोटेंशियल सेम है। मान लो यहाँ भी भी है और यहाँ भी भी है, तो अगर हम इसको जोड़ेंगे तो इनके बीच का जो potential difference होगा वो कितना होगा, V माइनस वी, यानी कि जीरो। यानी कि किन्हीं दो पॉइंट के बीच जो potential difference है वो क्या होता है, जीरो होता है इन Equipotential सरफेस में, क्योंकि हर जगह पोटेंशियल सेम है। कोई भी दो पॉइंट चूज कर लो, उनको मिलाओ और उनके बीच का potential difference निकाल लो, जीरो आएगा हमेशा, ठीक है। तो ये भी हमने आगे मेंशन किया हुआ, लिखा हुआ है, देखिए कि सिंस ऑल पॉइंट ऑफ, कि सारे पॉइंट पे जो Equipotential सरफेस है आर द सेम पोटेंशियल, तो सारा पोटेंशियल सेम है, तो नो वर्क इज डन, तो कोई काम नहीं होगा, नो वर्क इज डन। क्यों नहीं होगा वर्क डन? क्योंकि वी भी तो जीरो है भाई, आपको बता रखा फॉर्मूला, V इक्वल टू क्या होता है, W अपॉन Q होता है, ठीक है, चार्ज है तो W इक्वल टू क्या हो जाएगा, Q V हो जाएगा, V जीरो है तो Q भी क्या हो जाएगा, W भी क्या हो जाएगा, देखिए जीरो हो जाएगा। तो कहने का मतलब जो वर्क डन है, यानी कि मूविंग अ चार्ज, एक पॉइंट से दूसरे चार्ज पर ले जाने का जो वर्क डन है वो क्या होगा, वो कह रहा है कि no work done in moving a test charge between any two point on the equipotential surface. Clear है? कोई भी काम नहीं करना पड़ेगा। मैं आपको मैथमेटिकल भी बता रहा हूँ, आप कॉपी पेन में जरूर कॉपी पेन ले और जरूर लिख लो उसको, ठीक है। चलिए, an equipotential surface is a surface, आगे भी है डिफाइन किया हुआ है कि एक जो Equipotential सरफेस होती है with a constant value of potential, constant मतलब सभी जगह पे पोटेंशियल क्या है, सेम है, तो कांस्टेंट ही तो है।
At all point on the surface for a single charge Q, किसी चार्ज क्यू के लिए जो पोटेंशियल होगा किसी पॉइंट पर वो ये होगा V one upon four pi epsilon naught Q upon R. आपको अच्छी तरह से ये फॉर्मूला मालूम है potential at due to point charge, ठीक है। तो द दिस शो दैट कि ये क्या शो कर रहा है कि जो बी है वो कांस्टेंट है इफ आर इज कांस्टेंट। अगर आर कांस्टेंट होगा, आर मतलब ये डिस्टेंस अगर कांस्टेंट होगी तो ये भी वही आता रहेगा, ठीक है। The electric field at every point, जो Electric field होता है किसी भी हर पॉइंट पे इज नॉर्मल। नॉर्मल मतलब परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर मतलब राइट एंगल, ठीक है, तो परपेंडिकुलर होता है, ठीक है। तो to the equipotential surface passing through the point, ध्यान से सुनना क्या बोल रहा है कि जो Electric field होता है, फील्ड होता है एवरी पॉइंट पे, किसी पॉइंट पे वो नॉर्मल होता है, यानी कि परपेंडिकुलर होता है, यानी कि राइट एंगल बनाता है किस पे, Equipotential सरफेस पे पासिंग थ्रू द पॉइंट, जहां से वो पास हो रहा है। देखिए हमने एक Equipotential सरफेस ही ले रखी है, आप कैसा भी इसको बना ले, कोई दिक्कत नहीं है, डिजाइन का कोई इश्यू नहीं है, ठीक है। ये एक सरफेस ले ली हमने, यहाँ पे दो पॉइंट ले लिए ए और बी, इनके बीच की जो डिस्टेंस है वो डी एल है, आप चाहे तो डी आर भी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब जो Electric field होगा वो कह रहा है इस सरफेस पे कैसा होगा, परपेंडिकुलर होगा। परपेंडिकुलर मतलब 90 डिग्री पे। ये आपकी Equipotential सरफेस है, लिखा हुआ है, दो पॉइंट है जिनके बीच हमें potential difference क्या होगा, हमेशा जीरो होगा, या इसका पोटेंशियल भी इसका भी भी, भी माइनस बी जीरो हो जाएगा, इनके बीच की स्मॉल डिस्टेंस क्या है, डी एल है, और जो Electric field होगा वो नॉर्मल होगा इस सरफेस में, यानी कि परपेंडिकुलर, यानी कि 90 डिग्री पे। क्लियर है। तो मैथमेटिकल हमने इसको प्रूफ किया हुआ है कि लेट टू पॉइंट्स हमारे पास के दो पॉइंट है A and B over an equipotential surface, ठीक है। If test charge Q naught is move, अब test charge Q naught move हो रहा है फ्रॉम ए टू बी, तो वर्क डन कितना होगा, देखिए ध्यान से सुनना, ए टू बी में वर्क डन अभी बताया था आपको कि चार्ज इंटू क्या होता है, potential difference. कौन सा फॉर्मूला लगा रहे हैं भाई हम, ये वाला फॉर्मूला हम लगा रहे हैं, डब्ल्यू इक्वल टू क्या होता है, क्यू इंटू वी। तो क्यू क्या है, क्यू नॉट है, और वी क्या है, potential difference between दो टू point B, A and B, तो वी बी माइनस वी ए, ठीक है। तो since the surface is equipotential, क्योंकि सरफेस क्या है, Equipotential है, तो potential difference क्या होना चाहिए, जीरो। अभी बताया ना आपको V B minus V A क्या होगा, जीरो, क्योंकि यहाँ पर ही वी है, यहाँ पर ही वी है, तो वी माइनस वी कर लो, जीरो आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप जीरो प्लेस करो, तो आपने जीरो प्लेस किया तो डब्ल्यू क्या आ गया, देखिए जीरो, तो वर्क डन भी जीरो आ गया अगर potential difference जीरो है, ठीक है। तो अभी ये हमने बताया था पीछे कि no work is done when the charge is move from one point to another point. Clear है। Electric field देखते हैं बढ़िया करके कि Electric field ई कितना होगा। आपको बताया था relation between E and V में, तो E equal to D V upon D L होता है, आपको अच्छी तरह से पता है ये, ठीक है। यहाँ पे डी एल की क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, डी एल भी क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी है, यानी कि जैसे डी आर होता है, ठीक है, इसके ऊपर आप वेक्टर लगाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो ये क्रॉस मल्टीप्लाई दिया डी वी, डी वी का वैल्यू क्या रख दिया हमने, ये रख दिया, देखिए डी वी का वैल्यू यहाँ पे रख दिया हमने V B minus V A, ठीक है। अब आपको पता है V B minus V A क्या है, जीरो है, अभी बताया आपको कि ई potential difference जीरो होता है, रख दिया जी। तो आप बताइए कि जो E D L cos theta zero कब होगा, अगर जो थीटा का वैल्यू होगा वो कितना होगा, थीटा का वैल्यू अगर आपने क्या रख दिया, नाइन्टी रख दिया। क्या रख दिया? नाइन्टी, क्योंकि कॉस नाइन्टी का वैल्यू कितना होता है? कॉस नाइन्टी का वैल्यू होता है आपका जीरो। देखिए कॉस नाइन्टी का वैल्यू क्या होता है, हमने कहा जीरो, यहाँ पे नाइन्टी जीरो, तो थीटा अगर नाइन्टी हो जाए यहाँ पे तो कॉस नाइन्टी का वैल्यू जीरो, तो ये पूरा ही क्या हो जाएगा? जीरो, ठीक है। तो E is perpendicular to DL, इसका मतलब ई क्या है? परपेंडिकुलर है किस पर? डीएल पे, ठीक है। इसका आप ध्यान रखेंगे, ये हमने एक कंडीशन बना दी इसके लिए, ठीक है। E D L cos theta, आप चाहे तो इसको क्या भी लिख सकते हैं, इसको आप ऐसा भी लिख सकते हैं। देखिए E dot D L equal to zero, किस फॉर्मूले से? आपको पता होगा कि ए बी कॉस थीटा को क्या लिखते हैं हम वेक्टर में, vector A dot vector B dot product में, ठीक है। तो ऐसा भी इसको लिखा जा सकता है। इसका मतलब कि जो ई है, इसका मतलब यहाँ पे हम ये बोल सकते हैं कि दैट इज कि जो ई है वो परपेंडिकुलर है किस पर? डी एल पे परपेंडिकुलर। जितना आप मैथमेटिकल देखेंगे उतना बढ़िया माना जाता है फिजिक्स में, ठीक है, उतना अट्रैक्टिव लगता है कैलकुलेशन भी, ध्यान रखना, क्लियर है। चलिए आगे पढ़ते हैं, कुछ प्रॉपर्टीज पढ़ ले हम Equipotential सरफेस की। क्या क्या प्रॉपर्टीज जो है देखते हैं कि नो वर्क इज डन, कोई भी काम नहीं करना पड़ता है in moving a test charge, किसी टेस्ट चार्ज को मूव करने के लिए। क्या बोल रहा है, जो भी बोला मैंने कि no work is done in moving a test charge over an equipotential surface की वर्क डन क्या होता है, जीरो है। आप ऐसा मैथमेटिकल प्रूफ भी कर सकते हैं अगर आता है आपके पास, यहीं पे कर सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं, मैंने उधर कर दिया उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगला कि जो Electric field होता है is always at right angle, अभी बताया था कि राइट एंगल यानी कि परपेंडिकुलर यानी कि नॉर्मल पे होता है Equipotential सरफेस पे, अभी आपको बताया, ये देखिए प्रूफ भी हो गया जीरो, ठीक है, ये देखिए नाइन्टी पे होता है, क्लियर है। आगे तीसरा पॉइंट है कि जो Equipotential सरफेस होती है हेल्प, ये हेल्प करती है क्या, डिस्टिंग्विश रीजन, अलग अलग जो रीजन होते हैं of strong field from those of weak field, ठीक है, कि कहाँ पे फील्ड स्ट्रॉन्ग और कहाँ पर वीक है। देखिए formula E equal to D V upon D L, तो डी वी तो कांस्टेंट रहेगा हमने कहा, यानी कि कांस्टेंट रहेगा तो डी एल इसको वन कर दिया, यानी कि प्रपोर्शनल का साइन लगा दिया, यानी कि E proportional one upon D L. अगर डी एल बढ़ेगा तो ये कम होगा, ये कम होगा तो ये बढ़ेगा, सही बात है, ठीक है। तो इससे हम लगा सकते हैं कि अलग अलग पॉइंट पे जो कहीं पे स्ट्रांग होगा Electric field, कहीं पे वीक होगा, ठीक है, इस पे डिपेंड करता है। ये तो कांस्टेंट आ गया ना आपका, डीवी तो कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। तो the equipotential surface tell the direction of electric field, ये हमें क्या बताता है, डायरेक्शन बताता है Electric field की, क्लियर है। तो ये चार प्रॉपर्टी हमने आपको बताई। अब कुछ मैंने Equipotential सरफेस ले रखी है आपके लिए। पिक्चर नंबर वन कि equipotential surface of a positive point charge, ये आपका पॉजिटिव पॉइंट चार्ज है, देखिए प्लस का, ठीक है। तो इसके कारण जो Equipotential सरफेस है वो ये बनी हुई है, दिख रहा है आपको इस सर्कल में, और ये दिखा रखे है लाइन ऑफ फोर्स है, यानी कि जिधर फोर्स काम कर रहा है, ठीक है। तो ये Equipotential सरफेस हमने किसके लिए कारण दिखा रखी है, due to a point charge के कारण, ठीक है। ऐसी कुछ ये भी इलेक्ट जो Equipotential सरफेस ये दिखा रखा for two Equal and opposite charge, equal है लेकिन अपोजिट है, मतलब एक पॉजिटिव चार्जर एक नेगेटिव चार्ज, एक लाइन खींच रखी है, आपको पता ही है क्या है, इलेक्ट्रिक फोर्स ऑफ लाइन, ठीक है। ये क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन है, ठीक है, electric force of field line या इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन बोलो आप, पॉजिटिव से नेगेटिव ये जा रही है, दिख रहा है आपको, बहुत सारी है, एक दूसरे को नहीं काटेंगे, इसका ध्यान रखना, कहीं पर भी नहीं काटेंगे। तो आउटर लाइन में पॉजिटिव और नेगेटिव, तो पॉजिटिव पे ये दिखा रखा मैंने Equipotential सरफेस और नेगेटिव पे ये दिखा रहे हैं Equipotential सरफेस, ठीक है। ये क्या है आपके पास Equipotential सरफेसेस है, क्लियर है। चलिए अगला ये वाला, ये वाला आपके पास ज़्यादा चलता है, ठीक है, equipotential surface for a uniform electric field, जहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड एक जैसा हो। देखिए जब ये दिखा जाता है तो इसका मतलब यूनिफॉर्म, ये क्या है आपके पास Equipotential सरफेस है। और जब ऐसी स्ट्रेट और पैरेलल लाइन खींची जाती है तो इसको क्या बोलते हैं हम, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड। क्या बोलते हैं, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड बोलते हैं, ठीक है। तो इस तरह से कुछ सरफेसेस ले रखी है आप और से और भी अपने हिसाब से ले सकते हैं, ठीक है। तो इस समय हमने काफ़ी चीज़ें देखी आपके लिए, Equipotential सरफेस देखा इस वीडियो में, और आपका ये इंपॉर्टेंट देखा हमने electric field as a gradient of potential, ठीक है। तो आप पूरा कॉपी पेन लेके बैठे और आप दोबारा से करें इस वीडियो को, ठीक है, बढ़िया करके देखें, पॉज करें जहाँ पे नहीं आ रहा आपको समझ में, और अगर कोई दिक्कत हो तो आप अपनी राय ज़रूर कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं, और वीडियो को शेयर और लाइक कर दें, और पसंद आए तो चैनल सब्सक्राइब भी करते हैं, और उसके बगल में जो नोटिफिकेशन का बेल है उसको भी प्रेस कर दें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाए। Thank you so much for watching this video.